नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम देवराज वासने है और आप सभी का स्वागत है the daily price action show with Chartmojo में। तो दोस्तों, आज हमने देखा Nifty काफ़ी वॉलेटाइल था। आज हमें न्यूज़ फ्लो के कारण देखने मिला, एक नीचे 250 तोड़ने के 350 तोड़ने के बाद एक 300 तक गया, वहाँ पे फिर एक सडन स्पाइक आई ड्यूरिंग the governor speech. और उसके बाद हमने देखा कि जो ऊपर के लेवल्स थे Nifty और bank Nifty के अंदर, Nifty के अंदर जो सोलह पाँच सौ निकल के आ रहे हैं, वहाँ से वापस एक सेलिंग आई और Nifty फिर से वीक हो गया। तो दोस्तों, अभी का जो प्राइस एक्शन हमें बता रहा है, आ, कल जैसा मैंने यहाँ पे Nifty पे एक चैनल यहाँ पे मैंने बताया है, ओके। अगर हम चैनल पे आ, ये चैनल पैटर्न को अगर हम स्टडी करते हैं तो अधिकतर हम देखते हैं कि ये जो लोअर जो हमें सपोर्ट देखने मिल रहा है यहाँ पे चैनल पे, यहाँ तक एक Nifty आ सकता है। तो दोस्तों, ये जो लेवल है सोलह दो सौ के, दो सौ से टू फिफ्टी के लेवल, ओके। तो दोस्तों, ये जो 200 से 250 के लेवल होंगे, ओके, यहाँ तक एक पॉसिबिलिटी है कि कल के सेशन पे Nifty एक अटेम्प्ट करे आने का, because हमने जैसा काफ़ी टाइम चैनल के फॉर्मेशन को जब देखते हैं, मोस्ट ऑफ the time अगर वो 50% बैंड के नीचे आता है तो अधिकतर वो कंप्लीट करता है आके, ओके। तो अगेन हो सकता है कि अगर कोई पॉजिटिव न्यूज़ आए तो डायरेक्टली हम ऊपर खुलते हुए दिखाई दे, but still I think sixteen two hundred to two fifty जो ये रेंज निकल के आएगी, that this range will now become very important for the next trading day. तो इस वजह से हम अगर हमें कल Nifty सिक्सटीन तीन सौ के नीचे जाते हुए दिखाई देता है तो एक शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी बनेगी, ओके। और वहाँ से हम फर्स्ट 250, यहाँ पे अब देखो टारगेट जो आ रहे हैं वो थोड़े छोटे आ रहे हैं, बट 250 के लिए हमें प्ले आउट करना चाहिए पहले, then 200 and then 150, जो सारे 50-50 पॉइंट्स के अंदर हमें टारगेट आते हुए दिखाई दे रहे हैं, ओके। सो इसमें एसएल हमें छोटा लगाना होगा, जिससे कि हमारे को पता है कि एज इन फेवर हमारे हमारे लिए जो गेन में है वो थोड़े कम पॉइंट्स है, इस वजह से यहाँ पे हम एसएल छोटा लगाएंगे। अगर अपसाइड अगर हमें प्ले करना है तो अब बहुत ही क्लियरली सिक्सटीन पाँच सौ का लेवल निकल के आता है। सिक्सटीन पाँच सौ के लेवल के ऊपर अगर हमें कल Nifty जाता हुआ दिखाई देगा तो फिर हम एक ऊपर के लिए प्ले करेंगे, तो हम इंट्राडे में एक अपसाइड के लिए प्ले करेंगे और उसमें हमारे जो टारगेट्स होने चाहिए वो होने चाहिए sixteen six hundred and sixteen six fifty, okay. तो दोस्तों ये दो टारगेट के लिए हम एक प्ले कर सकते हैं अगर सिक्सटीन पाँच सौ के ऊपर जाता है। इन बिटवीन Nifty अगेन ऐसे ही वोलेटाइल रहेगा, तो अगर बीच में किधर रहता है तो I will say one can avoid, okay. तो यहाँ पे हम एक अवॉइड कर सकते हैं अगर बीच में किधर भी ट्रेड करते हुए दिखाई दे तो हमें Nifty. तो स्पेसिफिकली अगर आपको किसी को ट्रेड करना है फिर भी इंट्राडे में तो हमें जो छोटे टाइम फ्रेम पे पैटर्न्स दिखाई देंगे उस पर हमें ट्रेड करना चाहिए। तो दोस्तों अब हम बैंक Nifty पे चलते हैं और बैंक Nifty का अगर हम चार्ट देखें तो 34 जो आ, दो वीडियो से हम बोलते आ रहे हैं कि जो 34 700 का लेवल है, ओके, 700 से 800 का लेवल है, ये दो लेवल के बीच में हमें एक you know एक साइडवेज होता हुआ दिख सकता है बैंक Nifty. और जैसे ही 700 तोड़ दे, ओके, 34 700 तोड़ दे तो वहाँ पे हमें क्लियर सिग्नल मिलेगा कि बेयर्स आर विनिंग, ओके, और वहाँ पे हम एक शॉर्ट इनिशिएट कर सकते हैं फॉर 34 500 एंड 34 100, ओके। ये लेवल तक के लिए हम एक प्ले कर सकते हैं इन बैंक Nifty अगर हमें कल के सेशन में 34 700 टूटते हुए दिखाई देगा। अगेन अब Nifty की तरह इसमें भी क्लैरिटी आ गई है because I can see 35 500 का जो लेवल है, ओके, वो एक क्लियर रेजिस्टेंस बन के आ रहा है। ये लेवल अगर निकलेगा तो एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी बनेगी हमारे लिए, तो इसी अगर ये अपॉर्चुनिटी मिली तो ही हम इसमें लॉन्ग प्ले करेंगे, ओके। तो दोस्तों अब हम डाउ पे एक बार चार्ट देख लेते हैं, ओके। और डाउ पे फिलहाल जो स्ट्रक्चर हमें बनते हुए दिखाई दे रहा है, अगेन यहाँ पे एक पेनेंट पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है, बट पेनेंट हम नहीं बोलेंगे as that is a continuation pattern. Still यहाँ पे हम एक ट्रायंगल फॉर्मेशन बनते हुए देख सकते हैं ऑन द डाउ, और इसका जो ब्रेकआउट है, ओके, ये मिल सकता है कल के या आने वाले दिनों में। अगर दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही क्लियर चीज़ हमें दिखाई दे रही है कि अगर कल के सेशन में ये पेनेंट का ब्रेकआउट मिलता है, ओके, इन डाउ फ्यूचर्स, तो दोस्तों कल अगर 16200 के लेवल पे Nifty आ जाए तो वहाँ पे एक कॉन्ट्रा ले सकते हैं किसी भी कारण, अगर डाउ यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देते हुए दिखाई देगा in the in the intraday session, okay. तो इस चीज़ का हम ध्यान रखेंगे कि जैसे ही हमें ब्रेकआउट होते हुए दिखाई देगा, अच्छा इसमें ब्रेकआउट के लिए हम ये स्विंग हाई को पकड़ेंगे, ओके, 33 400 के लेवल को हम वॉच आउट करेंगे, ओके। अगर ये आज ही ब्रेकआउट हो जाते तो mostly we will see a gap up in Nifty. So let's see how the Dow reacts, okay, और उस हिसाब से हम देखेंगे। बट अगर रेंज में रहा then Nifty will attempt to take a support near channel जो हम बात कर रहे थे। अब दोस्तों ब्रेंट अगर हम देखें तो ब्रेंट काफ़ी एक इंटरेस्टिंग, ब्रेंट पे काफ़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हो रहा है। Again Brent is trying to clear 125 level जो आ रहे हैं निकल के, 125 के लेवल को क्लियर करने की कोशिश करेगा, ओके। और अगर ये क्लियर होता है तो definitely we will see negative impact on the equity side. तो let's see how this will this pans out, क्योंकि काफ़ी दिनों से लग रहा है कि साइडवेज है, अब फाइनली ऊपर निकला तो एक रिटेस्ट भी दिया इसने यहाँ पे और अब एक अटेम्प्ट मार रहा है। तो we will see how this reacts. But इसीलिए मैंने एक काउंटर uh, लिया है, ओके, शॉर्ट साइड के लिए ओके एफ़ का काउंटर जो एशियन पेंट है, मैं उसके ऊपर अभी डायरेक्टली चलता हूँ। तो दोस्तों अब हम एशियन पेंट का चार्ट देख सकते हैं यहाँ पे। और एशियन पेंट का अगर मैं आपको थोड़ा लॉन्गर ड्यूरेशन का चार्ट दिखाऊं तो आपको दिखेगा इधर कंप्लीटली एक साइडवेज टू माइनर नेगेटिव सा ट्रेंड बनते हुए दिखाई दे रहा है ओके। और यहाँ पे वॉल्यूम एक्शन भी अगर हम देखें तो यहाँ पे एक राइजिंग वॉल्यूम हमें दिखाई दे रहा है, हल्का सा यहाँ पे एक राइज होते हुए दिख रहा है ओके। तो ये ब्रांड के जो ब्रेकआउट है ओके, इसके चलते हम देख सकते हैं कि थोड़ा प्रेशर हमें एशियन पेंट पे दिखाई दे रहा है। अब एशियन पेंट का जो सपोर्ट आ रहा है ओके, वो आपको निकल के आता है 2550 के अराउंड ओके। और इससे इस अगर ये लेवल ब्रीच होता है तो मोस्टली एक 2500 तक ये एक सपोर्ट ले सकता है। अब मैंने ये इसीलिए लिया है एशियन पेंट क्योंकि हम देख सकते हैं एक ब्रेकडाउन हमें इधर देखने मिल रहा है ओके, एक छोटे ड्यूरेशन के अंदर। सेकेंडली ये सपोर्ट की रेंजेस ऑल्सो अभी हम देख सकते हैं काफ़ी दूर है ओके। और इस वजह से यहाँ पे एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी बनते हुए दिखाई दे रही है हमें इंट्राडे के हिसाब से। तो अगर कल के सेशन में 2700 के नीचे एशियन पेंट दिखता है हमें ओपन होते हुए, देन डेफिनेटली शॉर्ट कर सकते हैं। जो आज का अर्ली कैंडल है उसका एसएल लगा के हम उस पर शॉर्ट कर सकते हैं। और इसके जो टारगेट आएंगे वो आएंगे 2600 एंड 2550 के ओके। ये दो लेवल के लिए इसके अंदर प्ले आउट कर सकते हैं ओके। एज अगर ब्रेंट ज़्यादा ही ऊपर चले जाता है और गैप बड़ा आता है कभी एशियन पेंट के काउंटर के अंदर कल खुलते ही, तो वन कैन अवॉइड। बट अगर ज़्यादा बड़ा गैप नहीं आता तो definitely one can try this counter. तो दोस्तों नेक्स्ट जो काउंटर है वो है वाडीलाल इंडस्ट्रीज़ का। अब वाडीलाल इंडस्ट्री के अंदर हमें एक एच एन एस कंटिन्यूएशन बनते हुए दिखाई दे रहा है। मैं आपको वैसे ये डेली चार्ट है, इस पे हमें ट्रेंड काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं, हायर हाई हायर लो अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है। आर्ली चार्ट के अंदर अगर मैं जाऊं तो यहाँ पे हमें एक सी एन एच पैटर्न बनते हुए दिखाई दे रहा है okay. Cup and handle pattern यहाँ पे बनते हुए दिखाई दे रहा है और, और हमें इस पर्टिकुलर काउंटर के अंदर ओके कल के सेशन में 2100 ओके 2100 के ऊपर जाए तभी इसके अंदर कुछ रिएक्शन करना है। 2100 के ऊपर अगर ये काउंटर जाता है तो डेफिनेटली इसके अंदर एक लॉन्ग पोजीशंस बनाई जा सकती है। इसके जो एसएल आएंगे वो आएंगे, आप आज के क्लोजिंग का आप रख सकते हैं या फिर आप जब भी एंटर करेंगे तो जो आपका आर्ली कैंडल का अगर आपका लो होगा ओके तो उसको आप लगा लीजिए एज एन एसएल। और उसके बाद इसके अंदर जो टारगेट बन के आएंगे वो आपको ये जो कप का लेंथ है इसमें एक 400 पॉइंट की मूव आते हुए दिखाई देगी, जो कि एक कप एंड हैंडल का जो कप का ये जो डिस्टेंस है ये आपको आते हुए दिखाई देगा। तो जैसे ये ऊपर जाएगा तो हम एक 400 पॉइंट के मूव को आते हुए देख पाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और जिन व्यूअर्स ने अभी तक हमारे Chartmojo के चैनल को अभी तक फॉलो नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। Till then take care and I will meet you in the next episode.